अद्भुत de Villiers, AB can do everything on the cricket field, ABCDE of cricket. आप सोच रहे हो AB de Villiers की बात क्यों की जा रही है? ना तो वो पंजाब से कभी खेले और ना ही वो हैदराबाद का कभी हिस्सा बने थे। जो मुकाबला है वो तो मुल्लापुर में इन दो टीम्स के बीच में खेला जाएगा, पर AB de Villiers ये हमारे शो पे आ जा रहे हैं और बता रहे हैं कि भाई Rishabh Pant क्यों इतने कमाल के खिलाड़ी हैं and what makes him so special. तो ऑफ कोर्स पंजाब और हैदराबाद की बात करेंगे, भाई पराठे और बिरयानी के बीच में जीतेगा कौन, लेकिन AB मजा आएगा। Probo प्रेजेंट्स चोपड़ा जी की cricket Chaupal in association with My11 Circle में आप सभी का हाथ जोड़ के एकदम स्वागत है। कैसे हो आप लोग? I hope आप अच्छे से होंगे। और आज पहला घर का ये वाला, क्योंकि आज हमारा वो दिन है जिसमें हम दो वीडियो डाल रहे हैं। और कल भी मैंने आपसे पूछा था, मतलब तुषार देश पांडे का आपको चाहिए, अगर आपको उनका मेरा पहला तो वो भी दिखाएंगे। और मैंने बार बार यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियो थोड़े से लंबे हो रहे हैं क्योंकि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि नए नए फीचर्स लाएं। आज AB de Villiers आने वाले हैं, स्वागत नहीं करोगे इनका? कर दो ना। चलिए, अगर आपने वो काम कर लिया तो आप जरा फटाफट से बात कर लेते हैं कि कैसे आप 50,000 रुपए का फ्री नहीं है, गिव अवे कॉन्टेस्ट 1 रुपए में वो मिल जाएगा, ओपिनियन का इस्तेमाल कर लोगे। But let's start about और rather talk about these two teams. बड़ी देर के बाद घर पहुंचे हैं पंजाब। मुल्लांपुर नया घर जरूर है, पर नए घर में एक मैच खेले थे, दिल्ली को यहाँ हराया था, दिन का वो मुकाबला था और दोबारा वही लय वापस प्राप्त करना चाहेंगे। और पिछले मैच में तो एब्सोल्यूट कमाल खेल के आई है पंजाब यार। और Shashank Singh मार किधर है? मैंने पूछा तेजा किधर है? भाई तेजा नहीं है पर तेज है इनके खेल में और बड़ी तेजी से खेले, अकेले नहीं थे, उनके साथ आशुतोष भी थे। तो इन दोनों के बीच की जो साझेदारी थी उसने एक अनलाइकली इम्प्रोबेबल सी विन जो थी वो पंजाब को थमा दी। तो फिर एक बार फिर तालियां बजाई पंजाबियों के लिए। I love you to bits, well done. अब दो मैच ये जीत चुके हैं और एंटरटेनिंग ब्रांड ऑफ Cricket ये हमेशा खेलते हैं, उसी की आप उम्मीद एक बार फिर लगाएंगे। और हैदराबाद की समस्या यह है कि घर पे तो 2 में से 2 जीते हैं। पहले उन्होंने हराया मुंबई को, फिर हराया उन्होंने चेन्नई को, जायंट स्लेयर्स एट होम, पर थोड़े से फीके नजर आए घर के बाहर। कोलकाता में भी हारे और गुजरात में भी हारे। पैट कमिंस को हमने अहमदाबाद में हारते हुए देखा, ओए 19 नवंबर को देख लेते। पर एनी how इस मुकाबले में अब मैं सोच रहा हूँ किन तीन खिलाड़ियों के ऊपर फोकस किया जाए। I think I go with Shikhar Dhawan one more time यार। और शिखी बॉय की तरफ मैं इसलिए जाऊंगा कि पिछले मैच में इनसाइड एज करके आउट हो गए थे, उमेश यादव को विकेट मिल गई थी, पर उससे पिछले मैच में रन बनाए थे। I mean जो वहां खेले थे, कहाँ खेले थे I tell you, Lucknow वाले मैच में रन बनाए थे। और यहाँ पर जो नई बॉल का थ्रेट है वो कुछ इस प्रकार का है कि आप इनसे रन की उम्मीद करते हैं। पिछली बार जब ये हैदराबाद के खिलाफ हैदराबाद में खेले थे तो 90s में अकेले बेचारे ही वो स्ट्रैंडेड एट वन एंड। तो अब उम्मीद होगी कि उनका कोई साथ भी देगा और अंत तक कोई उनका जज्बात भी समझेगा और ये अच्छा खेलेंगे। पिच एक्चुअली मुल्लापुर की अच्छी लगी है जो हमने देखी है, वो पिच अच्छी है। इनफैक्ट सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी के आंकड़े देखे तो इस मैदान के सेकंड हाईएस्ट रन्स पर ओवर की एवरेज आई थी। It's a high scoring ground, बड़ा है पर पिच एकदम सपाट है। आजकल हमारे हाईवेज की तरह ये Cricket की पिचेस भी जो हैं बिल्कुल एकदम सपाट बनाई जा रही हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है भारत में और उसका असर तो ऐसा लग रहा है कि पिचेस में भी नजर आ रहा है। तो Shikhar Dhawan is my first player to watch out for. और मैं बात कर रहा हूँ ऑफकोर्स पंजाब किंग्स की तरफ से मैं खिलाड़ी चुन रहा हूँ। Shashank Singh को अब कैसे नहीं चुनूंगा यार। और Shashank has a score to settle as well, क्योंकि शशांक पहले हैदराबाद का हिस्सा हुआ करते थे, अब हैदराबाद का हिस्सा थे, वहां पे उन्होंने लॉकी को एक ओवर में बड़े शॉट मारे थे, if I remember Wankhede stadium में। फिर इनको जाने दिया उन्होंने और फिर किसी किसी को पसंद नहीं थे वो, कोई नहीं चाहिए था, सबने कहा पराया कर दिया इनको। उन्होंने कहा रुको जरा। फिर शशांक ने मार्क किधर है, मार्क डाला अपना, made a mark for the Punjab franchise. अब पिछले मुकाबले में एक जिस तरीके की बैटिंग की है तो अच्छी बात लगी थी, वो स्पिन बड़ा अच्छा खेल रहे थे, हाथ से गेंद को पड़ रहे थे, फास्ट बॉलिंग के खिलाफ वो क्रिकेटिंग स्मार्ट्स इनमें नजर आते हैं कि कहां कहां वो गैप है उसकी तरफ मारते हैं, and is got the power. भाई बलशाली हैं शशांक, तो शशांक के ऊपर एक बार फिर रहेगा मेरा तो दिल से फोकस। और तीसरा खिलाड़ी जो मैं पिक कर रहा हूं, I am thinking कि ये सामने जो बैटिंग जगरनॉट है इसको कौन रोक सकता है। सी Arshdeep Singh विकेट टेकर है, इसमें कोई डाउट नहीं है, और उनको एक्चुअली देखा जाए तो शुरुआत ही करनी पड़ेगी। एक्चुअली किसी तरीके से देखिए ट्रेविस हेड को रोकना है, ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा। अभिषेक शर्मा भी तो पंजाब से ही खेला करते थे, अब अपने घर में अपने घर के परिवारजनों के विरुद्ध खेलेंगे। पर let's go with Arshdeep Singh one more time, क्योंकि नई गेंद से विकेट कौन चटकाएगा, क्योंकि ट्रेविस हेड को you have to stop him. Abhishek Sharma is in red hot form, उनको भी रोकना है और उसके लिए अर्शदीप के ऊपर दबाव रहेगा। Towards the end Heinrich Klaasen आते हैं, मार्करम भी रन बना चुके हैं। और इनकी बैटिंग बहुत लंबी नहीं है पर बहुत विस्फोटक है, जितने हैं वो बहुत मारते हैं। तो third player to watch out for मेरी तरफ से आ रहे हैं Arshdeep Singh. Singh is king, we shall find out. अब ये सवाल आ गया, पंजाब जीतेगा क्या? मैं कह रहा हूं जीतेगा पंजाब भाई, उड़ता पंजाब भाई, जीतेगा पंजाब, ऐसा मैं कह रहा हूं, मतलब ये मेरी सोच है। आपकी सोच क्या है? आप Probo पे जाके आप उसका फायदा उठा सकते हैं, अपनी ओपिनियन का इस्तेमाल कीजिए। आसान से आसान सवालों के जवाब हाँ या ना में देने होते हैं, कुछ ज़्यादा तो नहीं है। लाइव मैच के दौरान भी आप दे सकते हैं। जैसे कि एक और ये सवाल आ गया। अब ये सवाल है कि क्या आप 25 या 25 से ज़्यादा बनाएगी Hyderabad in the first 3 overs? Of course बनाएगी। ये 3 आउट हो जाए तो भी बनाएंगे, ये तो उस तरीके की टीम है, ये लप्पे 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 मारते हैं, तो ये अच्छी टीम है भैया। ये इस प्रकार से ये बल्लेबाजी करते हैं। तो I am expecting them to score 25 और more in the first 3 overs. अब तीसरा क्वेश्चन आ गया कि भाई क्या पंजाब 2 या 2 से ज्यादा विकेट्स लेगा इन the first 6 overs? मुझे लगा 2 तो नहीं ले पाएगा, ऐसा लग रहा है मुझे। पर यहाँ मैं अपनी ओपिनियन से आपके साथ शेयर करता हूँ, इस्तेमाल करता हूँ Probo पर। जीएसटी का ध्यान ये रखेंगे और कार, बाइक, थार, वो सब कुछ यहाँ पे आपको जीतने को और मिल जाएगा। ओपिनियन का इस्तेमाल हमेशा ध्यान से करना है, इन्वेस्ट हमेशा सेंसिबली करना है। जीते हुए पैसों को आप अनलिमिटेड विड्रॉ कर सकते हैं और मेरे कूपन कोड से अगर आप जाएंगे तो फिर आपको मिलेंगे up to 500 rupees on your sign up. और आखिरी बात ये कह रहा हूं कि करोड़ों लोग खेल चुके हैं, आप भी खेल लीजिए, अपनी ओपिनियन का इस्तेमाल कर लीजिए और Probo कर लीजिए, पर हमेशा दिमाग का इस्तेमाल करना है और इन्वेस्ट हमेशा सेंसिबली करना है। Don't get carried away my friend, that's my advice. अब जरा हैदराबाद की बात कर लेते हैं। हैदराबाद के लिए कौन सी, हैदराबाद की तरफ मैं जब देखता हूं तो मुझे क्या नजर आता है? हैदराबाद के लिए मुझे इनकी बैटिंग में Travis Head, Abhishek Sharma, Klaasen और मार्करम, ये चार तो ऐसे धुरंधर नजर आते हैं कि भाई ऐसे वैसे वाले नजर आते हैं। लेकिन उसके बाद कौन है? नीतीश रेड्डी, शहबाज एंड अब्दुल समद। लगा ना कि बैटिंग विस्फोटक है पर छोटी है, और छोटी बैटिंग को कभी भी अगर 2-3 वो स्पीड ब्रेकर बीच में आ गए, 2-3 विकेट गिर गई, तो फिर यहाँ से निकलना मुश्किल हो जाता है। और थोड़ी सी अगर स्लो पिच बनाई जाए जिसपे ट्रेविस हेड के बल्ले से उतनी अच्छी बॉल ना लगे, अभिषेक शर्मा तो चलो फिर भी इंडियन है, वो तो खेल लेंगे स्पिन को अच्छा, पर अगर थोड़ी सी स्लोइश पिच बनाई गई, मेरे विचार में बनानी चाहिए एक्चुअली। अगर पंजाब को होम एडवांटेज चाहिए तो वो 200 वाली पिच पे ना खेलें, वो 170 वाली पिच पे खेलें, और 170 पे इनको फंसाया जा सकता है, is what I am thinking. दूसरा एक ये भी हो सकता है कि they will go too hard too soon, they just keep going hard hard hard, bang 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 करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि हमें रन ज्यादा चाहिए गेंदबाजी के अंदर। Pat Cummins is a very exciting नहीं है पर बड़े इंप्रेसिव बॉलर है, एफिशिएंट बॉलर है। Okay, let me start, let's go with Travis Head to begin with, क्योंकि अगर ये उस तरीके की शुरुआत दे देते हैं, एक्चुअली दो पिक कर लूं, Travis Head and Abhishek Sharma, ये ओपनिंग कॉम्बिनेशन पिक कर रहा हूं मैं, सो ये दो लोगों पर फोकस रहेगा, माने जाएंगे एक ही। Opening pair is my player in और other players in focus, Travis Head and Abhishek Sharma, एक और एक, ये तो मतलब 11 ही हो गए हैं, और दोनों पिटाई करनी शुरू करते हैं। एक आधा जीवनदान शुरू में मिल जाता है, और अगर मिल गया और उसका लाभ उठाते हैं, फिर ये उठाते हैं, फिर ये आपको धोते हैं एकदम। इतनी धुलाई तो ऑनेस्टली बता रहा हूँ वो धोबी घाट में नहीं होती। कपड़ों को ऐसे धमाधम नहीं मारता है कोई जितना ये दोनों मारते हैं। तो भैया इनसे बच के रहें, सावधान रहें, सतर्क रहें। पंजाब प्लीज़ इनको आउट कर दें। अगर इनमें से दो में से एक को आउट कर दिया तो बल्ले बल्ले, और अगर दोनों को आउट कर दिया तो फिर तो भांगड़ा गिद्दा सारे पा लेना साथ में। तो ये भैया dangerous opening pair is turning out to be the most dangerous opening pair in this edition, बहुत डेंजरस है। दूसरे मेरे ख्याल से मुंबई के ही होंगे जो बहुत डेंजरस हैं। अब तो वैसे बटलर फॉर्म में आ गए, उसकी बात बाद में करेंगे। अब दूसरा खिलाड़ी कौन हो सकता है यहाँ से? पैट कमिंस वंस अगेन, क्योंकि बड़ा मैदान होगा, और अगर मतलब पंजाबी मेरी तरह सोच रही हो थोड़ी सी स्लो पिच बनाती, अगर बनाती है तो फिर वो उनकी गेंदें बड़ी काम करती हैं, वो मिडल ऑफ the pitch में मारते हैं, थोड़ी सी उंगलियां फेरते हैं, थोड़ा सा उनको साइड बाउंड्रीज को थोड़ा चैलेंज करते हैं, और कप्तानी अच्छी करते हैं, गेंदबाजों का इस्तेमाल अच्छे से करते हैं। He is a smart captain और he is pulling his weight in the side now. Batting में भी तो उतना कुछ करने का ना मौका मिला है, ना ही आप उनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाते हैं, पर बॉलिंग एंड कैप्टन इनके लिए भी प्लान्स लेके आएंगे। शिखर के लिए प्लान होगा, बेस्टो के लिए प्लान होगा, शशांक के लिए भी प्लानिंग भैया ऑस्ट्रेलियन जो है वो बहुत अच्छे से आगे रहते हैं, ये हम बहुत समय से जानते हैं, दिल पे लगती है। थर्ड Player in focus मेरा जो रहेगा मैं सोच रहा हूँ हेनरिक क्लासन। हेनरिक क्लासन इसलिए क्योंकि पिछले मैच में तो रन बॉल उन्होंने रन बनाए थे, थोड़ा सा अलग खेले थे, पर हेनरिक क्लासन है यार, क्लासिक प्लेयर है एकदम, पिटाई खूब करता है और ये वो बल्लेबाज है जो मैच के रुख को बदल सकता है। सिंगल हैंडेडली अगर मैच को कोई तब्दील कर सकता है, ऊपर नीचे सारे लोग ठीक है, पर हेनरिक क्लासन अलग है भाई, उसका फैन बेस अलग है, उसका खेलने का अंदाज अलग है। So I am thinking Heinrich Klaasen as my third player to watch out for from the Hyderabad franchise. देखते हैं भाई पराठे चलेंगे या चलेगी वो कहते हैं biryani, we shall find out. Match अच्छा होगा ऐसा मुझे लगता है। अब से मैं आपको जो बताना चाह रहा था कि भाई कैसे आप वो गिव अवे कॉन्टेस्ट है 50,000 रुपये का, 50,000 रुपये का give away contest, it's just for the new users. तो My11Circle my favourite sports fantasy app, link मैं डिस्क्रिप्शन में नहीं, इस बार पिन कमेंट में डाल रहा हूँ, और वहाँ पे आप जाके ना नए यूजर्स के लिए, तो अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड यूजर हैं तो फिर भाई बहन पापा कोई और दोस्त यार और उनके नए अकाउंट बना लो और ये 1 रुपये वाला कॉन्टेस्ट जो है ज्वाइन कर लो। सिर्फ 1 रुपये का कॉन्टेस्ट है ये और सिर्फ इस मैच के लिए एक्टिवेटेड होगा, सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए होगा। इसके अंदर आप 1 रुपये में ज्वाइन कर सकते हैं और जीतने वाला मेरे को मिलेगा 50,000 रुपये। इतने मेरे पास वो जीरो बनाने के हाथ नहीं है, पर 50,000 रुपीज़ आपको जीतने का मौका मिलेगा in just ₹1। 20% extra on your first deposit हमेशा ही मिलता है, तो यहाँ पे भी मिल जाएगा अगर आप मेरे कूपन कोड Aakash23 का इस्तेमाल करेंगे। 1500 रुपये का साइन अप बोनस तो यहाँ मिलता ही मिलता है, तो वो तो आपके वॉलेट में आ ही जाने वाला है। तो फिर इस सीजन और मेगा कॉन्टेस्ट, हाँ अगर वो आपने ज्वाइन कर लिया तो फिर minimum first prize is 1 crore rupees. फिर आगे ऊपर ऊपर बहुत ऊपर तक जा सकते हैं। तो वो भी आप प्लीज़ देख लीजिएगा। Link of the app is in the pinned comments. मेरी टीम है, उसको अपडेट बाद में करूंगा ज़रूर टॉस के बाद, उसके लिए टेलीग्राम चैनल पे आ जाइएगा। बाकी हमेशा invest wisely, play sensibly my friend, बता रहा हूं मैं बार बार। अब वो समय आ गया है, अब वो घड़ी आ गई जिसका मुझे, आपको, हम सबको था बहुत इंतजार। AB de Villiers, अद्भुत de Villiers, I mean incredible player, genius, legend, अलग ही था भाई। पर वैसे ही कुछ अलग से ही तो हैं हमारे Rishabh Pant. अब Rishabh Pant को क्या चीज अलग बनाती है? As promised, it is AB de Villiers with Rishabh Pant. नहीं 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 नहीं, AB de Villiers about Rishabh Pant. ये देखो, एंजॉय करो, दोस्तों के साथ ना भर भर के शेयर करो। Rishabh Tabadtod Pant से ताबड़तोड़,
Tabartor. Chalo, chalo.
चलो चलो ताबड़तोड़। I mean, of course you got.
Let's go, let's go.
I was going to talk about Rishabh Pant, but AB is also on YT, so it's become Adbhut, Adbhut de Villiers. I call you Adbhut de Villiers, by the way.
<laughs> Oh, wow.
AB is Adbhut. Adbhut is unbelievable.
Oh, wow. Thank you.
Yeah, Adbhut de Villiers. So he's got his YouTube channel as well. So please like, share, subscribe, comment, notification bell, everything else. Please do that. Let's talk about <laughs> Rishabh Pant now. What does he do? How does he do it?
Do you see him just going like this forever? I mean, what's your initial thoughts of just watching Rishabh Pant bat?
There's so many things to describe this guy, but I'm a big fan.
Okay.
He's got number 17 on his back, just like I used to.
That's also true. True.
That's what we call each other, by the way. So when it comes to Virat, I call him Biscuit.
Oh.
He tells me Biscuit.
Okay.
And so I call Rishabh number 17. He says number 17. So I'm a big fan. I think he's got a lot of character that not a lot of people know about him. Yes, he looks like he's flashy and it's all powerful shots, but there's character in this guy.
Yep, yep.
To go to Australia and play Test cricket like he did in the past, score big runs under the pump, and that's what he's done domestically as well, really scoring runs when it matters most.
True.
It's great to see him back. What I think makes him good is he's one step ahead.
Yep.
He anticipates, he's aware, and he's got this big desire to change the game for his team. When I used to bat and he missed wicketkeeper behind the stumps, I could hear in his voice, it's a guy that's competitive, that wants to win cricket games.
Okay.
So that's the very first thing a cricketer needs.
Right, right.
And then just we can talk about all the shots he's got.
Fair play.
But he's a natural ball striker like no other.
Mm-hmm.
He doesn't need to do all the funny tricks because he doesn't miss out.
Right.
His eye is so good.
Right. Right. Okay. It seems that he's slightly off balance very often. He hits them for sixes, but it seems that he's falling over. <laughs> Sometimes he's just falling on his feet and it's just one-handed shot for a six and all. Do you find that a little awkward or, I mean, whatever way it works, to each his own? I mean, how do you actually describe that kind of gameplay, which is very unique to someone like Rishabh Pant? Most people can't do it.
Yeah, I call it X factor.
Right.
He does stuff that no one else does out there.
Right.
Like you're talking about that one hand one, it's actually balls where he's a bit early on it.
Yeah, correct. Right.
And he realizes at number 99, then for him to extend, to sort of come up for the fact that he's a bit early on the ball, he extends with that one hand.
And then he just goes with it. Right.
And he's still got the ability to actually make contact in the middle of the bat, hit it for six, and then make eye contact with the bowler.
And goes.
I think it's one of his biggest strengths, his body language.
Right.
He's not a guy to look at his shoes the whole time, and he actually looks up at the bowler, he looks at the field, he makes eye contact with everyone, telling them, guys, I'm not here just to look cool, I'm here to win the cricket game. And that is a big message to opposition.
And at a very young age as well, actually, when he actually started doing this. But do you see when of course, he's young, he's gone through a lot already in personal life as well. Is it difficult for someone who's as talented as he is, with the kind of gameplay that he has, to actually balance the formats and the demands? Because you seem excellent in Test cricket, fairly okay in one-day cricket. T20 seems like he's still trying to crack that code, where he's not cracked it completely. So is that very difficult? I mean, how you did it, Virat has done it. A lot of people, excellent, extraordinary cricketers have done it, but it is still, it's a tough art.
I fully agree with you. That's the one area where I feel he's going to need a bit of guidance, like a mentor, and I'm sure he's got those people in his life, and hopefully they do play a big role.
Mm-hmm.
And I very clearly remember early 20s, mid 20s, late 20s, I was very stubborn as well.
Okay.
Wanted to do it my way.
Right.
You're not going to come tell me everything that I need to do, okay?
Okay.
I've also got control over my life.
Okay.
I'm not saying he's going through that, but I wouldn't be surprised if he's in that kind of space where I respect everyone, but just please leave me alone. I just want to play my cricket.
Right. Okay.
And there's nothing wrong with that kind of attitude, but that's how I sum him up. He's quite a stubborn guy. I was exactly the same. You just got to sort of relax at some stage, get a bit more accountability, ownership of what you're doing.
Right. So what are the kind of things that you resist when people are obviously telling you, you've already tasted a lot of success, you've been there, done that. And that is where you start thinking, okay, I know my game, I know what I'm doing. So yes, please back off very politely, but back off. Don't just pile on me. But what are the things that you tend to resist, but you should try and avoid?
It's a characteristic though, that you're sort of born with.
Right.
I was like that from a very young age.
Okay.
I do see it in him. That's why I'm taking a guess. I may be wrong.
Right.
So you can give me a call if he thinks I'm wrong. <laughs> But it is one of your biggest strengths.
I'll give you the number if he has it already.
It's also a weakness, because you got to hide it, because you can't be rude to other people, you know.
Right.
And that's the space Rishabh's going through. He's proven to everyone he can do it.
He's special.
Now it's to him to find consistency. And the only way to do that is really to figure out his own game. Where am I good at? What do I need to, what kind of weakness do I need to minimize?
Right.
And I don't think he's cracked that yet. He's not far away. All the ability in the world, and he will get there because he's stubborn.
Fantastic. Rishabh, sky is the limit, of course. So his name is Rishabh Tabadtod Pant.
Rishabh Tabatorbat.
Rishabh Tabadtod Pant.
Rishabh Tabatorbat. Tabartor. Okay, Rishabh Tabartor Pant.
Yeah, so yeah, Tabadtod is destructive.
I love that.
It's like, that's why. So Adbhut de Villiers, A, B de Villiers. So Adbhut de Villiers, like that.
Okay.
Virat Run Machine Kohli.
<laughs> So the Ramashi part is the Hindi.
I like that. Nice. So Tabadtod.
<laughs>
Yeah, no, run, <laughs> no. In that case, it's English, run machine. But it's just the characteristic of a cricketer, of a player.
Tabartor. I love that. That suits him. Rishabh Tabartor Pant.
Yeah, sir. Tabadtod Pant. So yes, he's going to crack it very soon. That's what AB says. Yes.
Number 17, you go, you good thing.
Number 7. Yes, number 17, and his YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, share, comment, and press that notification bell and whatever else it takes. आज के लिए, अभी के लिए मेरे पास इतना ही है। Please do like, share, subscribe, comment, notification घंटी जरूर बजाइएगा, क्योंकि मेहनत आपके सामने है, हम कर रहे हैं। आज तो AB de Villiers को भी ले आए हैं, तो कोशिश हमारी पूरी जारी है भैया। मेहनत एकदम 100% डिवोशन है। वो डबल हेडर्स रहते हैं, फिर भी डिवोशन है, डिवोशन में कहीं कमी नहीं है। अब आप थोड़ा सा प्रमोशन में हेल्प कर दो, दोस्तों के साथ शेयर करो, क्योंकि कंटेंट तो अच्छा ना, एबी वाला अच्छा था या नहीं था बताओ, था ना? अच्छा ठीक, अच्छा लगा तो अब Probo का लिंक डिस्क्रिप्शन में, My11Cicle का link in the pin comments, और अपने सवाल आप ज़रूर भेजते रहिएगा, क्योंकि मैच मतलब हम बहुत बार आपकी क्वेश्चंस भी अपने वीडियोज़ में शामिल कर रहे हैं, जैसे आज सुबह के वाले वीडियो में भी किया था, कल भी कर लूँगा अगर आप कहोगे तो। आज के लिए अभी के लिए इतना ही है।